चाहते थे? कोई खास राजनीतिक लाभ लेना चाहते हैं आप वहां जाकर?
मैं मैं अपनी बात पहले इनकी झूठ को से शुरू करूंगा। ये फैक्चुअली रॉन्ग है भाजपा के प्रवक्ता कि 18 से अखिलेश यादव जी वहां नहीं गए। आप अपने आर्काइव में चेक करा लीजिए, हर जयंती पे अखिलेश जी वहां जाते थे, म्यूजियम में म्यूजियम में उनके डॉक्यूमेंट्री भी चलती थी और हर बार जाते रहे। क्योंकि पिछली बार से आपने तमाशा करना शुरू किया, आप दोबारा जब जीत के आए तो आपके सर पे तानाशाही सवार हो गई। आपको लगा कि आप तो निर्-, निर्बाध, पूरे देश के सम्राट हो गए हैं, आपने रोक लगाना शुरू की। उससे पहले तक वो जाते रहे। ये इनका झूठ है, फैक्चुअली ही इज रॉन्ग। आप अपनी आर्काइव को चेक कर लीजिए, हर साल की अखिलेश यादव जी की न्यूज है।
ठीक, अब तो अब आप वहीं क्यों जाना चाहते थे, उसका कारण एक्सप्लेन करो आप।
दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरा झूठ ये है कि एलडीए ने जो रीजन दिया, क्योंकि प्रवक्ता महोदय राजनीतिक कारण बता रहे हैं, एलडीए जीव जंतु बता रहे हैं, तो इन दोनों में से एक तो गलत है। अगर एलडीए के अधिकारी सात साल से उस बिल्डिंग का रखरखाव नहीं कर पा रहे, जहां पहले मुख्यमंत्री रहते, मुख्यमंत्री हटने के बाद अखिलेश यादव जी जाते रहे, कार्यक्रम होते रहे, तो किसने उस बिल्डिंग की इतनी दुर्गति की, किसने उसका रखरखाव इतना खराब किया कि आज सुरक्षा को खतरा होने लगा, जंगल बन गया क्या?
हम्म भाई मान लो जीव जंतु निकल आता, अखिलेश जी को हार्म करता तो?
नहीं, नहीं, अरे आप साफ नहीं करा सकते थे, आप हमसे कहते कि आप करा सकते हैं तो करा लीजिए, अपनी रिस्क पे जाइए। सवाल यह है कि हर महापुरुष की जयंती के दिन उनके नाम पे जो स्मारक बने हैं, जे, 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 कल लोहिया जी का है तो लोहिया जी के लोहिया पार्क जाएंगे, इससे पहले जयप्रकाश जनेश्वर जी का था तो जनेश्वर जी के पार्क जाते हैं।
हम्म
जयप्रकाश जी के नाम से जब एक इतनी बड़ी अच्छी शानदार बिल्डिंग बनी है, म्यूजियम है, तो क्यों ना जाएं?
तो ये आपको रोकना क्यों चाहते हैं? जैसे कि अभी संजय चौधरी ने एक बात कही, उनकी बात से एक लब्बोलुआब निकला, आपको पॉलिटिकल माइलेज चाहिए।
देखिए दो बात नहीं, मेरी बात, मेरी, मेरी, मेरी बात ब्रजेश जी, ब्रजेश जी मेरी बात हो जाने दी। पहली बात तो जेपी का जितना वैचारिक मदद जेपी ने हमारी की है उतनी भाजपा की भी की है। जेपी आंदोलन में ये भी साथ थे। सबसे पहले तो इनको बताना चाहिए कि भारत रत्न जिनको दिया जेपी को, उनके जन्म दिवस पे सरकार ने कार्यक्रम क्यों नहीं किया?
हम्म हम्म
कहां कार्यक्रम हुआ बताइए? किस मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री किसका माल्यार्पण हुआ?
ये इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट किया जाए।
हम राजनीतिक लाभ लेने के लिए जेपी को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं, उनकी जयंती मनाते हैं, लोहिया जी की मनाते हैं, सबकी मनाते हैं।
हम्म
आप कौन सा राजनीतिक लाभ लेने के लिए जेपी को, जेपी को दबाने की कोशिश कर रहे हैं? क्या आपका लोकतंत्र से विश्वास उठ गया? क्या समग्र क्रांति से आपका विश्वास उठ गया? क्या ऐसी परेशानी आ गई कि एक फूल की माला लेकर ये जेपी के मूर्ति के सामने खड़े नहीं हो पाए? क्योंकि इनकी सोच लोकतांत्रिक नहीं बची, इनकी समझ जो है संविधान और कानून में नहीं है।
हम्म
मुख्यमंत्री दम्भ में है, घमंड में है, राजनीतिक लोगों से दूरी रखते हैं और अफसरों की बात मानते हैं। वो केवल इस बात पे नीचा दिखाना चाहते हैं कि अखिलेश यादव पिछली बार रोक के बाद चले गए थे, इस बार देखते हैं कैसे जाते हैं। उनको लगता है कि अखिलेश यादव जाएंगे तो जो दुर्व्यवहार, जो अव्यवस्था फैलाई है, अरे सात वर्ष से निर्माणाधीन है वो बिल्डिंग जो कंप्लीशन पे थी, फिनिशिंग होनी थी, वो सात वर्ष से आप पूरा नहीं कर पाए। इतनी निकम्मी नकारा सरकार, वो इसको छुपाने के लिए पुलिस का इस्तेमाल करती है। अरे नाम बदल देते आप। आपने कैंसर इंस्टीट्यूट का नाम कल्याण सिंह जी के नाम पे किया तो क्या हमने कोई विरोध किया है?
हम्म।
आपने लोक भवन के सामने अटल जी की मूर्ति लगा दी, आपने नहीं बनाया था, आपने मर्जी की मूर्ति लगा दी, क्या हमने विरोध किया है? आप जनता के पैसे से बनी, जनता के लिए बनी चीज को रोकने पर क्यों लगे?
अगर वो नाम बदल देते हैं तो आपको कोई एतराज नहीं होगा,
और दूसरी बात सुनो, क्या ऐतराज होता? हम तो चाहते हैं कि भाई अगर आप अगर बेईमानी करना चाहते हो, किसी को बेचने का मन बना चुके हो, तो जनता को क्यों परेशान कर रहे हो?
बिल्डिंग खुल जाए।
ये हमसे कह रहे हैं हम लाभ लेना चाह रहे हैं, हम कह रहे हैं ये आर्थिक लाभ लेना चाह रहे हैं, उसके लिए पूरी नौटंकी फैलाए। दूसरी और एक बात मैं बता दूं आपको, ये राजनीतिक लोगों से घिरे हो, होते, अगर सामाजिक लोगों की बात मानते तो लखीमपुर में विधायक सरेआम पिटा, अब तक एफआईआर हो जाती।
जी।
हुई क्या एफआईआर? विधायक गोलबंद होके ऑन कैमरा पिटे, विधायक की एफआईआर नहीं हो पा रही, क्योंकि मुख्यमंत्री के आसपास के अफसर हैं।
अरे तो BJP के विधायक मार खाए, आप क्यों पैरवी कर रहे हो?
नहीं, कानून तो सबके लिए है ना, व्यवस्था सबके लिए है कि नहीं है?
अच्छा, नहीं, उनके घर का मामला वो निपट लेंगे।
तो मुद्दा ये है, देखिए दो काम होने चाहिए।
सर कंक्लूड करो सर, दस सेकंड सर।
हाँ नहीं, मैं ये बात कह रहा हूं कि सरकार घमंड में है, भ्रष्टाचार की बात करते हैं तो भ्रष्टाचार पर कार्रवाई करें, अधिक सांसद को अपने पास रखें,
जी, thank you sir. हाँ, अच्छा,
सांसद को अपने पास रखें, जो संजय सेठ को राज्यसभा खरीद फरोख्त उसे लड़ा रहे हैं और भ्रष्टाचार का भाषण दे रहे हैं, आप कार्रवाई करो ना।
कौन है? ओके, ऑल राइट। मैं सुरेंद्र, अब संजय।